Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. आज है 21 सितंबर और आज के इस वीडियो में हम 21 सितंबर से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को हर दिन की Current Affairs की PDF, daily audio revision, daily free quiz ये सभी मिल सकेगा। कल जो हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े थे इसका हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। देखिए, भारत का जो इकसठवां सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है ये नागालैंड में ओपन किया गया है। फिनो पेमेंट बैंक ने अपना ब्रांड एम्बेसडर अभिनेता पंकज त्रिपाठी को नियुक्त किया है। और हाल ही में जो एनसीआरबी है यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, इसने जो रिपोर्ट रिलीज़ की है इसमें ये बताया गया है कि लॉकडाउन के दौरान महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों में कमी आई है। हाल ही में मणिपुर की हाथी मिर्च और तामेंगलोंग इस संतरे को जीआई टैग मिला है। Ease of doing business report को बंद करने का फैसला हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा लिया गया है। स्वच्छता पखवाड़ा 2021 की शुरुआत कोचीन पोर्ट ट्रस्ट से की गई है। पंजाब के नए मुख्यमंत्री बने चरणजीत सिंह चरणजीत चन्नी। हाल ही में आईआईटी दिल्ली ने पानी की बूंदों से बिजली बनाने की टेक्नोलॉजी विकसित कर ली है। राष्ट्रीय राइफल संघ के अध्यक्ष बने हैं रनिंदर सिंह। और translating myself and other ये किताब है झुम्पा लहरी की, जो कि अगले साल लॉन्च की जानी है। और देखिए, आप लोगों की सभी के एडवांस विशिंग तो मुझे पहले ही मिल गई थी, लेकिन मेरा बर्थडे कल नहीं था, आज है। और इसी मौके पर मैंने आप लोगों को बताया भी था, आप लोगों के लिए 500 इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन की मैराथन सीरीज़ लाई जा रही है। मतलब कि इसमें जनवरी 2021 से लेकर के सितंबर 2021 तक के सेलेक्टेड 500 इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन ये आप लोगों को कवर कराए जाएंगे। ये लाइव क्लास होगी आज सुबह यानी कि 21 सितंबर 21 सितंबर की सुबह 9 बजे से ये लाइव क्लास है, जिससे आप लोगों को जुड़ना है। और लाइव क्लास से जुड़ना तो है ही, इसे शेयर भी करना है अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ। हमें इसका रिकॉर्ड सेट करना है, वीडियो को वायरल करना है और ट्रेंडिंग में लाना है। तो आज अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाएंगे आप। और बहुत सारी अनाउंसमेंट है चैनल की जो कि हम लाइव क्लास में ही करेंगे। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ का नौवां सदस्य बना है? तो ये भी हाल ही में बन गया है ईरान। आप जानते ही हैं शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसे आप शॉर्ट में एससीओ के नाम से जानते हैं। पहले इसमें 8 मेंबर कंट्री हुआ करती थी। इसके याद करने की ट्रिक भी मैंने आप लोगों को बताई थी। ट्रिक क्या थी? देखिए, जितनी भी स्थान कंट्रीज़ हैं, स्थान मतलब कि जिन कंट्रीज़ के लास्ट में स्थान आता है, इसमें से मात्र यदि हम अफगानिस्तान को छोड़ दें और तुर्कमेनिस्तान को छोड़ दें, अफगानिस्तान और तुर्कमेनिस्तान को छोड़ने के बाद जितनी स्थान कंट्रीज़ बच जाती हैं यही है एससीओ की सदस्य, जैसे कि किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, पाकिस्तान। तो 5 स्थान कंट्रीज़ आप लोगों ने तो वैसे ही याद कर ली, 3 तो बहुत ईजी है। एक तो अपना इंडिया इसका सदस्य है, चाइना इसका सदस्य है और एक हो गया रशिया। चाइना, रशिया, इंडिया, 3 और आप एक्स्ट्रा याद रख लेंगे तो ये 8 हो गई। और अब नौवीं कंट्री यानी कि नौवीं मेंबर कंट्री ये बनने जा रहा है ईरान।
यदि हम बात करें संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, तो इसकी जो स्थापना है एससीओ के रूप में ये की गई थी 2001 में। हेडक्वार्टर इसका स्थित है बीजिंग चाइना में। इसके सेक्रेटरी जनरल हैं व्लादिमीर नोरोव। देखिए नोरोव देश लिखा है, ये केवल नोरोव हैं। सदस्य देशों की यदि हम बात करें तो ये मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। तो अब इसका नया मेंबर कंट्री ये बनने जा रहा है ईरान। ईरान की राजधानी ये है। देखिए ईरान का जो सबसे बड़ा जहाज है, जहाज का नाम क्या था? खर्ग। ये ईरान की नेवी का सबसे बड़ा जहाज था जो कि गल्फ ऑफ ओमान यानी कि ओमान की खाड़ी में डूब गया था, जिसके कारण ये चर्चे में आया था। और ईरान अपना सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर भी विकसित कर रहा है, इसका नाम इसने क्या रखा है? सीमुर्ग। तो ये तो हो गई ईरान की बात। हालांकि आज मैं यहाँ मैप के थ्रू इसे डिस्कस नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन वैसे ही मैंने आप लोगों को बता दिया है। यदि हम बात करें साउथ सूडान की, तो आप जानते हैं यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र की टोटल 193 मेंबर कंट्री है और इसका जो 193rd मेंबर कंट्री है ये है साउथ सूडान। नीयू की यदि हम बात करें तो देखिए एशियन डेवलपमेंट बैंक इसकी 68 मेंबर कंट्री है और इसका जो 68th मेंबर कंट्री है ये है नीयू। और चाइना के बारे में आप जानते ही हैं, हाल ही में इसने एशिया पैसिफिक फ्री ट्रेड में शामिल होने के लिए अप्लाई किया है। उदित सर के द्वारा आप लोगों के लिए ये जो SSC जीडी की क्लास है रोज़ शाम को 7 बजे ली जाती है। इस क्लास से जुड़ना आप बिल्कुल मत भूलिएगा, जिसमें कि जीएस gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कराए जाते हैं। कल मैंने आप लोगों से दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे थे। पहले का राइट आंसर था एडिडास और दूसरे का राइट आंसर था श्रीलंका। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, प्रधानमंत्री कुसुम योजना के तहत सोलर पंप लगाने वाला पहला राज्य कौन बना है और रोपवे के निर्माण के लिए समझौता करने वाला, मतलब कि केंद्र सरकार के साथ रोपवे के निर्माण के लिए समझौता करने वाला पहला राज्य कौन बना है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने कूपर महासीर को केटली नाम से राज्य की मछली घोषित किया है? तो ये भी हाल ही में घोषित किया गया है सिक्किम के द्वारा, जो कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। ये सिक्किम की प्रसिद्ध मछली है, आप कह सकते हैं इसे राज्य की मछली के रूप में मान्यता दे दी गई है ताकि इसका संरक्षण ये सुनिश्चित हो सके। इसका वैज्ञानिक नाम हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो लोग सिक्किम से ये वीडियो देख रहे हैं वो चाहें तो ये नाम याद रख भी सकते हैं। ये है इसका वैज्ञानिक नाम। तो इसके महत्व को लोगों के सामने उजागर करने के लिए और इन्हें संरक्षित करने के लिए इसे राज्य की मछली की उपाधि दे दी गई है। सिक्किम की यदि हम बात करें तो आप पूर्वोत्तर भारत के मैप में देख सकते हैं, ये तो है पूर्वोत्तर भारत पूरा, ये जो आप देख रहे हैं ये अलग से, ये है सिक्किम। सिक्किम की राजधानी क्या है? तो ये है गंगटोक। मुख्यमंत्री ये है प्रेम सिंह तमांग, राज्यपाल है गंगा प्रसाद। देखिए सिक्किम की सीमा तीन देशों से लगती है, कौन कौन से? एक तो नेपाल हो गया, दूसरा हो गया भूटान और तीसरा हो गया ये जो चीनी तिब्बत वाला एरिया है, इन तीनों की ही सीमा लगती है सिक्किम से। जैविक खेती लागू करने वाला भारत का पहला राज्य ये सिक्किम ही है। देखिए अभी तक केसर की खेती ये केवल कश्मीर में होती थी, लेकिन पहली बार सरकार के द्वारा सिक्किम को भी मान्यता मिल गई है। मतलब कि अब यहाँ यहाँ भी केसर की खेती हो सकेगी। आप लोगों ने नामची के बारे में सुना होगा जो कि सिक्किम में ही स्थित है। देखिए, नामची में एक फुटबॉल स्टेडियम है, आप कह सकते हैं, जो कि बनना है, जिसका नाम फुटबॉलर बाईचुंग भूटिया के नाम पर रखा जाएगा। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी बन जाता है क्योंकि ये भारत का ऐसा पहला स्टेडियम होगा जो कि किसी फुटबॉलर के नाम पर होगा, स्थापित किया जाएगा सिक्किम के नामची में। अच्छा, एक और फैक्ट आप याद रख लें, एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है, सिक्किम ये पहले भारत का राज्य नहीं था। छत्तीसवां संविधान संशोधन जो कि 1975 में हुआ था, इस दौरान इसे भारत में शामिल किया गया था। तो ये तो हो गई सिक्किम की बातें। यदि आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकें, क्योंकि यहाँ जैसे बात की जा रही है राज्य की मछली की, सेम वैसे ही राज्य की जलीय जीव जिसका नाम है गंगा नदी डॉल्फिन। पंजाब सरकार के द्वारा गंगा नदी डॉल्फिन को राज्य की जलीय जीव घोषित किया गया था और इन्हीं के संरक्षण के लिए, संरक्षण तो आप नहीं कह सकते, अनुसंधान के लिए जो गंगा अनुसंधान से सॉरी डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र ये पटना में स्थापित किया जा रहा है। सिक्किम के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। देखिए, लद्दाख ने हाल ही में अपना राज्य की पशु हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड को घोषित किया है और राज्य की पक्षी ये घोषित किया है काली गर्दन वाली क्रेन को। यदि हम बात करें त्रिपुरा की, त्रिपुरा ये भी हाल ही में चर्चे में रहा था। भारत के जो प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद जी जब त्रिपुरा की यात्रा पर गए थे तब इन्होंने त्रिपुरा का जो अनानास है, रानी अनानास, इसे राज्य की फल डिक्लेयर किया था। तो ये कुछ मिलते जुलते फैक्ट हैं जो कि आप रिलेट कर सकते हैं। अभी तक यदि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए ताकि आप लोगों को हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा कमेंट करते थे कि मैम हम आपको सोशल मीडिया पर फॉलो करना चाहते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि सोशल मीडिया पर मैं बहुत कम एक्टिव रहती हूँ। फेसबुक, इंस्टाग्राम वो तो बहुत कम ही यूज़ किया है मैंने। लास्ट इंस्टाग्राम पोस्ट मैंने डेढ़ दो साल पहले किया था, उसके बाद से मैं एक्टिव नहीं हूँ। लेकिन अब आप लोगों की ऑफलाइन क्लासेस होने लगी है, ऑनलाइन आने का कम मौका मिलेगा, तो ऐसे में मैं आप लोगों से कनेक्ट रहूँ, इसलिए आज मैं अपना ये जो इंस्टाग्राम अकाउंट है आप लोगों के सामने पब्लिक कर रही हूँ। आप जो चाहें मुझे इसमें फॉलो कर सकते हैं। तो चैनल से रिलेटेड जितनी अपडेट है अब आप लोगों को इंस्टाग्राम पर ही मिल सकेगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने बाल विवाह के पंजीकरण की अनुमति देने वाला विधेयक पारित किया है? तो ये भी हाल ही में राजस्थान के विधानसभा में पारित किया गया है। बाल विवाह आप सभी जानते हैं। देखिए, भारत में जो लिमिट है लड़कियों की विवाह करने की ये है अठारह वर्ष, लड़कों की निर्धारित की गई है इक्कीस वर्ष। लेकिन इसके पहले जो विवाह होते हैं ये बाल विवाह की कैटेगरी में आते हैं। अभी जो विधेयक पारित हुआ है यहाँ, जो कि ध्वनिमत से पारित कर दिया गया है, इसमें बाल विवाह की बात कही गई है। कही गई है कहने का मतलब है कि यदि कोई बाल विवाह करना चाहता है राज्य में तो उन्हें इसका रजिस्ट्रेशन करना होगा। हालांकि इस पर बीजेपी ने पलटवार किया है। उनका ये कहना है कि यदि इस तरह का कोई बिल आता है राजस्थान में जिससे कि बाल विवाह की संख्या में बढ़ोतरी तो होगी ही, यदि आपने रजिस्ट्रेशन करना अलाउ कर दिया तो कोई भी रजिस्ट्रेशन करके बाल विवाह कर पाएगा। इसमें विधेयक में ये कहा गया है कि यदि लड़के लड़की की शादी हो रही है और उस समय लड़के की उम्र 21 साल से कम है और लड़की की उम्र यदि 18 साल से कम है और यदि उसके माता पिता यानी कि बच्चों के जो पेरेंट्स हैं ये 30 दिनों के भीतर ही इसकी जानकारी देनी होगी और इस मैरिज का रजिस्ट्रेशन करना होगा, ऐसा फैसला किया गया है राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा। राजस्थान आप जानते ही हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। इसकी राजधानी जयपुर। इसी जयपुर में, हालांकि जयपुर को पिंक सिटी कहते हैं, आप लोगों को मालूम ही है, यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसे दर्जा मिल चुका है। साथ ही इसी जयपुर में भारत का पहला ऑर्गन डोनर मेमोरियल यानी कि अंगदान स्मारक स्थापित किया गया है। इसके अलावा आप और क्या रिलेट कर सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा चर्चे में रही है। देखिए, इसी जयपुर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा और आप कह सकते हैं कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम, क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। इसकी घोषणा कुछ समय पहले ही की गई थी। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क की बात की जाए तो Ranthambore, Sariska desert, Keoladeo national park ये सभी स्थित है राजस्थान में ही। राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला भारत का पहला राज्य ये राजस्थान ही है। आप जानते हैं कि भारत में अभी तक टोटल 53 टाइगर रिजर्व हो गए हैं। 53 तो छत्तीसगढ़ का है। छत्तीसगढ़ का कौन सा? Guru Ghasidas national park. 52 जो रहा था ये था राजस्थान का ही Ramgarh Vishdhari wildlife sanctuary. अगला क्वेश्चन है, हिंदू यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका ने किस अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया है? तो ये प्रदान की गई है अभिनेता अनुपम खेर को। तो देखिए, the Hindu university of America आप कह सकते हैं कि एक धर्मार्थ शिक्षण संस्थान है। धर्मार्थ शिक्षण संस्थान यानी कि धर्म से रिलेटेड यहाँ शिक्षा दी जाती है। कहने का मतलब है कि ये जो यूनिवर्सिटी है ये एक धर्मार्थ शिक्षण संस्थान है, बताया मैंने, जिसे ऑनलाइन यूनिवर्सिटी के रूप में मान्यता प्राप्त है, जिसका मिशन है हिंदू विचारों पर आधारित शिक्षा प्रदान करना, बेसिक जैसे कि नैतिक आचरण, शिष्टाचार वगैरह। तो ये सभी शिक्षाएं यहाँ दी जाती हैं। इसी के क्षेत्र में आप कह सकते हैं, इसी के अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है अनुपम खेर को। यदि हम अदर अभिनेताओं की बात करें तो आप जानते ही हैं साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत, इन्हें 51 दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया जाना है। अमिताभ बच्चन जी को तो हालांकि पहले ही इस अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका था 2018 में। नवाजुद्दीन सिद्दीकी की यदि हम बात करें तो इन्हें कुछ समय पहले ही ब्रिटेन में यानी कि यूके में कार्डिफ इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण का उद्घाटन कहाँ से किया है? तो देखिए, इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूज नहीं होंगे। जो उज्ज्वला योजना थी गैस सिलेंडर में सब्सिडी देने के लिए आप जानते ही हैं, 2016 में शुरू की गई थी। कहाँ से शुरू की गई थी? उत्तर प्रदेश के बलिया से। इसके बाद उज्ज्वला 2.0 ये भी हाल ही में लॉन्च हुआ है, जो कि कहाँ से लॉन्च किया गया है? उत्तर प्रदेश के ही महोबा से। यहाँ हम बात कर रहे हैं कि उज्ज्वला योजना का जो दूसरा चरण है इसकी शुरुआत, तो देखिए गृह मंत्री अमित शाह अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के जबलपुर के दौरे पर थे, जहां इन्होंने उज्ज्वला के इस दूसरे चरण की शुरुआत कर दी है। और देखिए अभी जो बजट पेश किया गया था, मतलब 2021-22 का जो केंद्रीय बजट है, इसमें ये भी लक्ष्य निर्धारित किया गया है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो कि भी शुरू हुई है दोबारा से, इसके तहत एक करोड़ एलपीजी कनेक्शन और बढ़ाए जाएं, मतलब कि जो कनेक्शन का दायरा है इसे और बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। और ये सुविधा है कि आप जानते ही हैं, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को पाँच करोड़ महिलाओं को मुफ्त रसोई कनेक्शन ये प्रोवाइड कराने का लक्ष्य इस बार का ये रखा गया है। तो ये भी आप रिलेट कर सकते हैं। और इसी की शुरुआत की गई है जबलपुर से गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा। यदि हम बात करें अमित शाह जी की, गृह मंत्री तो है ही, इनका निर्वाचन क्षेत्र यदि पूछा जाए तो ये है गुजरात का गांधीनगर। और ये तो है गृह मंत्री। गृह सचिव यदि आपसे पूछा जाए तो ये हैं अजय कुमार भल्ला। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सीमा सड़क संगठन, जिसे आप शॉर्ट में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ के नाम से जानते हैं, इसने मतलब कि इस संगठन ने आरसीसी कंपनी की आरसीसी कंपनी की कमान पहली बार किस महिला सैन्य कमांडर को सौंपी है? आरसीसी कहने का मतलब है कि road construction company. RCC company की पहली कमान जो मिल गई है ये मिली है मेजर आईना को, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। अब इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि कुछ समय पहले ही जो न्यूज़ आई थी इसमें ये बताया गया था कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में कमांडिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त होने वाली जो पहली महिला बनी थी ये तो बनी थी वैशाली हिवेस, लेकिन आरसीसी कंपनी की जो पहली महिला सैन्य कमांडर बनी है ये बनी है मेजर आईना। सबसे पहले यदि हम बात करें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की, इसकी स्थापना 1960 में की गई थी। हेडक्वार्टर इसका स्थित है नई दिल्ली में। डायरेक्टर जनरल ये हैं Rajiv Chaudhary. Border road organisation से आप और क्या रिलेट कर सकते हैं, इसी संगठन के द्वारा दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित वाहन योग्य यानी कि मोटरेबल सड़क का उद्घाटन लद्दाख में किया गया, जो कि समुद्र तल से लगभग 19,300 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। बाकी के दो ऑप्शन की यदि हम बात करें तो आप जानते ही हैं सोमा मंडल, ये है steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष, जो कि नुपुर कुलश्रेष्ठ है। ये कौन है? तो इंडियन कोस्ट गार्ड में आईसीजी में, जिसे आप भारतीय तटरक्षक बल कहते हैं, इसमें डीआईजी के रूप में नियुक्त होने वाली ये पहली महिला बन गई हैं। अगला क्वेश्चन है, स्पिन योजना की शुरुआत किसने की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में केवीआईसी यानी कि खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग के द्वारा की गई है। सबसे पहले आप स्पिन की फुल फॉर्म जान लीजिए। इसकी फुल फॉर्म बनती है straightening the potential of India. कहने का मतलब है कि इस स्पिन योजना के तहत जो कुम्हार होते हैं, कुम्हार आप सभी जानते हैं जो मिट्टी का काम करते हैं, इन्हें बैंकों से आसानी से ही लोन प्रोवाइड कराया जा सके। साथ ही जो ये काम करने वाले हैं अपने रोजी रोटी के लिए जो भी करेंगे, इनकी आय में भी बढ़ोतरी हो सके। मेन पर्पस ये है कि इनकी सरकार किस तरह से हेल्प करे जिसके तहत हर कुम्हार या हर हाथ के सॉरी हर हाथ में काम हो, कोई भी बेरोजगार न रहे। इस पर्पस के साथ केवीआईसी के द्वारा स्पिन योजना की शुरुआत कर दी गई है। यदि हम बात करें केवीआईसी की, तो ये जो खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग है, इसकी स्थापना 1956 में की गई थी। सॉरी देखिए 1956 के अधिनियम के तहत की गई थी, लेकिन स्थापना वैसे देखा जाए तो उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। चेयरमैन है विनय कुमार सक्सेना। इसी केवीआईसी के द्वारा भारत का पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट ये गुजरात के सुरेंद्र नगर में स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी संन्यास के फैसले के बाद विराट कोहली ने किस फॉर्मेट से हटने का फैसला किया है? तो देखिए टी ट्वेंटी से इन्होंने अभी हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा कर ही दी है। इसके बाद अब फिर ये न्यूज़ निकल करके सामने आ रही है कि अभी जो आईपीएल खेला जा रहा है, इस आईपीएल के तुरंत बाद ही विराट कोहली इससे भी संन्यास ले लेंगे। आप जानते ही हैं ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए खेलते हैं और इस बार का ये इनका लास्ट आईपीएल रहने वाला है। विराट कोहली ये 150 मिलियन फॉलोअर के साथ एशिया में सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले सेलिब्रिटी हैं। ओवरऑल पूरे वर्ल्ड में ये चौथे स्थान पर हैं। पहले स्थान पर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। फिर हम क्या रिलेट कर सकते हैं? इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज़ तेईस हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी विराट कोहली ही बने हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने किस विश्वविद्यालय का नाम बदल करके राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय के नाम पर करने की घोषणा की है? तो ये बदला जाएगा छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम। क्या रखा जाएगा? महाराजा शंकर शाह विश्वविद्यालय। हालांकि ऑप्शन में आप लोगों को जितनी यूनिवर्सिटीज़ के नाम दिख रहे हैं ये सभी मध्य प्रदेश में ही स्थित है। Indira Gandhi national tribal university ये अमरकंटक में है, जहाँ से मैंने ग्रेजुएशन पूरा किया है। हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी ये कहाँ स्थित है? ये स्थित है सतना में। मध्य प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय आप कह सकते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय, अटल बिहारी वाजपेयी कॉलेज ये कहाँ स्थित है? ये भोपाल में स्थित है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की। छिंदवाड़ा के बारे में यदि हम बात करें, मतलब कि ये जो छिंदवाड़ा है क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला भी है। अच्छा, मध्य प्रदेश की हम बात कर रहे हैं तो इसकी राजधानी भोपाल है। मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। राज्यपाल ये है मंगू भाई छगन भाई पटेल, इनकी नियुक्ति अभी हाल ही में की गई है। सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में ही है। कान्हा, बांधव, पेंच, पन्ना, सतपुड़ा, वन विहार ये सभी स्थित है मध्य प्रदेश में ही। काउ कैबिनेट का गठन करने वाला भारत का पहला राज्य मध्य प्रदेश ही है। इसके अलावा हाल ही में जो एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक रिलीज किया गया था, इसमें भी मध्य प्रदेश टॉप पर रहा था। नाम बदलने की बात की जा रही है तो देखिए उत्तर सॉरी मध्य प्रदेश का ये जो होशंगाबाद है, इसका भी नाम बदल करके नर्मदापुरम भी हाल ही में किया गया है। लीडर बोर्ड में आप अपनी रैंकिंग देख सकते हैं। ये कुछ टॉप स्टूडेंट हैं जिन्होंने पूरे पूरे सही अटेम्प्ट किए हैं। अगला क्वेश्चन है, shining Sikh youth of India यह किताब का विमोचन किसने किया है? तो ये किताब अभी हाल ही में हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा लॉन्च की गई है। Shining Sikh youth of India जो कि किस पर बेस है?
सिखों के जो नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर जी, इन्हीं की 400वीं जयंती को चिन्हित करने के लिए इस किताब को लॉन्च किया गया है, जिसमें कि इनकी प्रेरणादायक प्रेरणादायक स्टोरीज़ ये शामिल होंगी, जिससे कि यूथ कुछ सीख सकते हैं। हालांकि लॉन्च तो किया है राजनाथ सिंह ने, लेकिन ये जो किताब है लिखी गई है डॉक्टर प्रभलीन सिंह के द्वारा, जो कि पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला के प्रशासनिक अधिकारी हैं। अदर ऑप्शन की यदि हम बात करें तो देखिए नरेंद्र मोदी जी की जो किताब है एग्जाम वॉरियर, इसका ब्रेल एडिशन अभी हाल ही में लॉन्च किया गया था। इसके अलावा अदर पॉलिटिशियन की हम बात करें तो जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू जी, इन्होंने इन्होंने अपने कार्यकाल के तीन साल पूरे होने पर एक बुक लॉन्च की थी जिसका नाम था कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग एंड चेंजिंग। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल का दूसरा संस्करण कहाँ से शुरू किया गया है? तो देखिए कोरोना के कारण ये रुक गया था आईपीएल जो कि चल रहा था दुबई में, तो इसका जो दूसरा चरण है इसकी शुरुआत अभी हाल ही में यूएई के दुबई से की गई है और अप्रैल मई में चल रहा था, कोरोना आया जिसके कारण इसे पोस्टपोन करना पड़ा था, आप जानते ही हैं। देखिए आईपीएल की जो शुरुआत है 2008 से की गई थी। इस बार का एडिशन यदि पूछा जाए तो ये है इसका तेरहवां एडिशन। यदि पूछा जाए आईपीएल की सबसे सफल टीम कौन सी है तो ये है मुंबई इंडियंस, पांच खिताब इसने अपने नाम किए हैं। इसके अलावा आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं विराट कोहली, सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी ये हैं लसिथ मलिंगा, जिन्होंने अपने आप कह सकते हैं क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास का ऐलान कर दिया है, श्रीलंका से ये बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिटकॉइन के संस्थापक किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है सातोशी नाकामोतो को। अब ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को आज क्यों पढ़ा रही हूँ, क्योंकि ये जो बिटकॉइन के संस्थापक माने जाते हैं सातोशी नाकामोतो, इनकी जो प्रतिमा है इसका उद्घाटन अभी हाल ही में हंगरी में किया गया है। और बिटकॉइन के बारे में बताने की ज़रूरत है ही नहीं है। देखिए ये एक डिजिटल करेंसी है, यानी कि ये एक आभासी मुद्रा है जिसे कि ना हम छू सकते हैं, मतलब कि छू तो सकते ही नहीं हैं, क्योंकि ये एक एल्गोरिथम बेस पर यानी कि कंप्यूटर एल्गोरिथम पर आधारित ये करेंसी होती है जो कि ऑनलाइन ही मौजूद होती है। इसका इस्तेमाल हम वैसे जैसे कि एटीएम से पैसे निकाल के करते हैं वैसे इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता। हालांकि इसके बारे में डिटेल भी डिटेल में मैंने आप लोगों को बता रखा है। यहाँ हम बात कर रहे हैं कि इन्हें जो निर्माता माना जाता है सातोशी नाकामोतो को, इन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए इन्हीं की प्रतिमा का अनावरण कर दिया गया है। और यदि देखा जाए तो दुनिया की ऐसी पहली प्रतिमा है। निर्माण किया कहाँ गया है तो हंगरी में, इसका जो कैपिटल है बुडापेस्ट, बुडापेस्ट में डेन्यूब नदी के किनारे इनकी प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है। देखिए आप अदर ऑप्शन को ऐसे रिलेट कर सकते हैं जैसे कि बिटकॉइन के संस्थापक ये माना जाता है सातोशी नाकामोतो को। वैसे ही फर्नांडो कॉर्बेटो जिनका लास्ट ईयर निधन हुआ, ये किसके जनक माने जाते हैं? जो आप पासवर्ड इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर पासवर्ड के जनक ये हैं रॉबर्टो फर्नांडो कॉर्बेटो। फिर यदि हम बात करें रे टॉमलिंसन की, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि ईमेल का आविष्कारक किसे माना जाता है, तो ये रे टॉमलिंसन को ही माना जाता है। अब हम कुछ रैंडम रिविजन कर लेते हैं, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का तापमान बराबर होता है माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पर। कांसा ये मिक्सचर है तांबा और टिन का। दुलीप ट्रॉफी ये क्रिकेट से रिलेटेड है। एलपीजी की फुल फॉर्म है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। गीता रहस्य किताब बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखी गई है। राज्यसभा के जो एक तिहाई सदस्य हैं ये हर दो साल बाद रिप्लेस कर दिए जाते हैं। राज्यसभा आप जानते ही हैं उच्च सदन होता है, आर्टिकल 80 में इसके बारे में बताया गया है और ये एक स्थायी सदन है, मतलब कि ये कभी भी भंग नहीं होती है। अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल ये होता है चार साल का, जबकि भारत में होता है पाँच साल का। अयोध्या जो कि सरयू नदी के किनारे बसी हुई है। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था मध्य प्रदेश का इंदौर। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत में बाजरा का हब बनाने के लिए किस राज्य सरकार के द्वारा बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है? तो इसका जो भी आंसर है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो आज तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेंगे। मैं चाहती हूँ कि आज का ये जो वीडियो मेरे लिए मेमोरेबल रहे और वीडियो को आप ट्रेंडिंग में लाइए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो पढ़ाई करते हैं। शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.